जय हिंद साथियों, आप सभी का नमस्कार। आपके अपने YouTube channel CG study zone में बहुत बहुत स्वागत है। आज एक नया सब्जेक्ट हम लोग शुरू करेंगे, जो आप लोग सब लोग बहुत बोल रहे थे सर इस सब्जेक्ट को पढ़ाइए। वो सब्जेक्ट है आपका कौन सा? जीव विज्ञान। जीव विज्ञान में जो टॉपिक है वो है क्या है? कोशिका। कोशिका टॉपिक से यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे, कोशिका से, ठीक है। लगभग ये 8 से 10 वीडियो में पूरा कंप्लीट कर लेंगे। जो आपके छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती में, किसमें पुलिस भर्ती में आपका 3 से 4 क्वेश्चन आपके टोटल विज्ञान से आएंगे। अपन अभी तो जीव विज्ञान पढ़े, फिर केमिस्ट्री फिजिक्स से भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस जो वीडियो है कोशिका, उसका अगर PDF चाहिए, क्या आपका PDF चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, या ये मेरा मोबाइल नंबर 7566199260, यहाँ से भी आप PDF free में प्राप्त कर सकते हैं। हमारा क्लास कब कब रहता है, बहुत लोग पूछ रहे थे सर क्लास कब कब रहता है। 2 मिनट देख लीजिए, रविवार आपका, सोमवार और बुधवार और आपका शुक्रवार, 3 दिन क्लास रहता है, ठीक है। हर दिन 9 AM को रहता है। कब? 9 AM को। लेकिन अब आपका छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती एग्जाम डेट आने में बहुत नज़दीक आने वाला है। नज़दीक क्या, आप 16/11/2024 को आपका क्या है, फिजिकल है। अब जस्ट 2-3 महीने में आपका क्या हो जाएगा, आपका रिटर्न हो जाएगा। उसको देखते हुए हम लोग दीपावली के बाद लगभग 5/11/2024 के बाद अपन डेली क्लास चलेगा। क्या है आपका डेली क्लास चलेगा, ताकि जल्दी से जल्दी आपका सब्जेक्ट कवर हो, ठीक है। तो अपन कोशिका टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। कोशिका तो हमारे एक दोस्त हैं, वो आपको जीव विज्ञान पढ़ाएंगे, उनको मैं माइक देता हूँ, उनके साथ आप लोग पढ़िए।
मॉर्निंग स्टूडेंट, आज मैं आपको पढ़ाऊंगा कोशिका विज्ञान, जो प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसमें से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन निश्चित रूप से देखने को मिल सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कोशिका क्या है, कोशिका की परिभाषा। ठीक है, तो कोशिका जीवों के आधारभूत संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। कहने का मतलब है कि कोशिका क्या है, कोशिका कहाँ पाई जाती है और किस किस जीवों में पाई जाती है, इसको हम लोग ध्यान देंगे। कोशिका जीवों की है ना, जीवों की आधारभूत संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है। कहने का मतलब है कि हमारा जैसे एक कोई घर बनता है, एक एक ईंट से एक घर का निर्माण होता है, वैसे ही हमारे शरीर या अन्य किसी अन्य जीव, जो भी जीव जंतु हैं, सबका निर्माण कोशिका से ही होता है। जैसे आधारभूत एवं संरचनात्मक इकाई है, तो अब संरचनात्मक कहने का मतलब ये है कि जैसे हमारा शरीर एक संरचना, एक एक कोशिका मिलकर के, बहुत सारी कोशिका मिलकर के एक शरीर का निर्माण किया, तो ये हमारा हो गया स्ट्रक्चर, हमारा शरीर बन के तैयार हो गया। और कार्यात्मक इकाई कहने का मतलब है कि जैसे कोई भी कार्य हम करते हैं या फिर उसमें हम जैसे प्लांट है वो वृद्धि करता है, हम भी वृद्धि करते हैं, हम एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं। तो यह है हमारा फंक्शन कि हम कैसे क्रिया करते हैं। ये सब किसके बदौलत होता है? कोशिका की बदौलत, ठीक है। यह एक विशिष्ट पारगम्य कला से घिरी होती है। पारगम्य कला मतलब एक विशिष्ट झिल्ली से घिरी हुई रहती है तथा इसमें स्वजनन की क्षमता, स्वजनन मतलब यह खुद से ही स्वजनन मतलब अपने जैसे और कोशिका बनाने की क्षमता हो रखती है। प्रत्येक जीव का शरीर सूक्ष्म इकाई द्वारा निर्मित होता है जिसे कोशिका कहते हैं। तो ऐसे आपको कोशिका की परिभाषा रटने की ज़रूरत नहीं है, जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि कोशिका क्या है, हम कैसे बने हैं, जीव जंतु किससे बना है, ये जानने के लिए कोशिका जानना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए मैंने आपको बताया। अब देखते हैं इसके बारे में कि कितने प्रकार की होती है। तो कोशिकाएं मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, पहला होता है प्रोकैरियोटिक और दूसरा यूकैरियोटिक। तो इसमें पूछा जाता है कि कोशिका कितने प्रकार की होती है, तो आपको याद रखना है कोशिका दो प्रकार की होती है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, दो प्रकार की, बस इतना ही है इसमें। और इसमें से कुछ मैं महत्वपूर्ण तथ्य पे आऊँगा, ध्यान दीजिएगा। कोशिका की खोज व महत्वपूर्ण तथ्य, इसमें सबसे पहले हम देखते हैं सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका की खोज की। मृत कोशिका की, इसमें से क्वेश्चन बनता है कि कोशिका की खोज किसने की है, तो ध्यान दीजिएगा, मैं जो इसमें इम्पोर्टेंट है उसी से को आपको बताते चलूँगा, आप ध्यान देना, ठीक है। तो सबसे पहले है सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका की खोज की, जिसको मैं रिपीट करूंगा वो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका की खोज की। अगला देखते हैं, रॉबर्ट हुक को ही कोशिका विज्ञान का पिता कहते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके एग्जाम में कि कोशिका विज्ञान के जनक या कोशिका विज्ञान के पिता किसे कहते हैं, तो रॉबर्ट हुक को कहते हैं, ठीक है। रॉबर्ट हुक याद रखिएगा। जो मैं छोड़ रहा हूँ लाइन वो इम्पोर्टेंट नहीं है आपके पेपर के दृष्टिकोण से, और जो इम्पोर्टेंट उसको मैं राइट लगाते चलूँगा, ठीक है। उसके बाद ये है, इसमें से ये इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट याद रखना। जीवित कोशिका, जीवित कोशिका की खोज ल्यूवेनहॉक ने की थी। मृत कोशिका की खोज किसने की थी, तो रॉबर्ट हुक ने की थी। और जीवित कोशिका की खोज ल्यूवेनहॉक, ये दोनों मोस्ट आईएमपी है। सबसे लंबी कोशिका पूछा गया है, सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका कोशिका, ठीक है। सबसे बड़ी कोशिका जिसको आप जानते होंगे कि शुतुरमुर्ग का अंडा, जिसे ऑस्ट्रिच एग कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं ये सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका भी याद रखिएगा, सबसे छोटी कोशिका है आपका माइकोप्लाज्मा। याद रखना कि सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, तो माइकोप्लाज्मा। इतने इम्पोर्टेंट जिसको है उसको आप मैंने बता दिया हूँ। आगे देखते हैं, इसमें है विशेष बात यह है कि 1600, कभी कभी सन भी पूछा गया है, वैसे आपके एग्जाम के लिए सन इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर भी 1665 में जो रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका की खोज की थी, उसको एक तने को काट कर देखा, जैसे पेड़ को काटते हैं तो उसको स्ट्रक्चर जो दिखाई देता है, या फिर दातून तोड़ोगे या फिर किसी भी तने को तोड़ोगे पेड़ के, वैसे इन्होंने एक तने को देखा, उसके छिलके से मधुमक्खी की संरचना, जैसे कि मधुमक्खी का छत्ता रहता है, मधुमक्खी के छत्ते के जैसे इसमें संरचना दिखाई दिया इनको, ठीक है। वो छोटी छोटी जो है भाग में, पार्ट्स में डिवाइड था, उन्हें इन्होंने क्या नाम दिया, कोशिका नाम दिया। तो आपको याद रखना है कि रॉबर्ट हुक ने तने में, छिलके में मधुमक्खी के समान स्ट्रक्चर देखा, उसे ही किसका नाम दिया, कोशिका का। याद इसमें यह रखना है कि कोशिका की खोज इसने की थी कि रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिका की, बस ये याद रखना है। ये सब समझाने के लिए है, मधुमक्खी की ये आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। कोशिका की परिभाषा मैंने बता दिया है आपको। अब देखते हैं कोशिका के दो प्रकार, प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक। तो याद यहीं से आप रख लीजिए, प्रो मतलब और यूकैरियोटिक कहाँ किसको होता है, इसमें से प्रश्न बनता है प्रोकैरियोटिक कोशिका किसका है और यूकैरियोटिक कोशिका किसका है। तो प्रो, प से प्रो, प्र से पौधा, तो पौधों में जो कोशिका है देखते हैं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक ना, ऐसे दो प्रकार अभी पहले अलग कर देता हूँ, अभी रुक जाइए। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक आगे समझाता हूँ इसको मैं। ये स्ट्रक्चर प्रोकैरियोटिक कोशिका की है और ये है अपना प्रोकैरियोटिक, ये प्रोकैरियोटिक कोशिका और ये है आपका यूकैरियोटिक कोशिका, ठीक है। इन दोनों में अंतर क्या है इस पर नज़र डाल लेते हैं कि प्रोकैरियोटिक किसको कहते हैं और यूकैरियोटिक किसको कहते हैं। उसके बाद आगे देखते हैं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में अंतर कि प्रोकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक क्यों कहा जाता है, यूकैरियोटिक यूकैरियोटिक को क्यों कहा जाता है। बेसिक अंतर देखते हैं। प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक दोनों में अंतर। इसका आप नोट्स बनाएंगे तो एक सुझाव देना चाहता हूं कि आप दोनों को अगल बगल में लिखना। जैसे मैंने एक एक पेज में लिखा है, वैसे आपको नहीं लिखना है, आपको अपने सहूलियत के हिसाब से दो भागों में बांटकर जैसे कि लिखना है। कैसे लिखना है, दो भाग में ऐसे कर लेना, इधर लिखना प्रोकैरियोटिक और इधर लिखना यूकैरियोटिक, तो आपको अगल बगल लिखने में सहूलियत जाएगा, ठीक है, और समझने में बहुत आसानी होगा। चलो इसको अब मैं एक एक करके बताता हूँ। प्रोकैरियोटिक कोशिका, इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें केंद्रक तथा केंद्रिका अनुपस्थित होती है। अनुपस्थित मतलब उपस्थित नहीं होती। क्या क्या? केंद्रक कला और केंद्रिका। कहने का मतलब इसमें बीच में केंद्रक और प्लाज्मा जो है ना, केंद्रक कला झिल्ली नहीं पाई जाती। तो क्या पाई जाती है देखते हैं। इसको मैं तुलनात्मक बताते चल रहा हूँ, आप लोग ध्यान दीजिएगा। इसमें प्रोकैरियोटिक में केंद्रक कला तथा केंद्रिका अनुपस्थित होती है, तो इसमें अनुपस्थित, तो यूकैरियोटिक में क्या होगा, उपस्थित। देखिए यूकैरियोटिक कोशिका है, यूकैरियोटिक कोशिका में हम देखते हैं, इसमें देखिए इसमें केंद्रक कला तथा केंद्रिका जो है उपस्थित होता है। अब इसको याद रखना है कि दोनों में अंतर यही है, पहले में प्रोकैरियोटिक में केंद्रक कला और केंद्रिका एब्सेंट है और इसमें क्या है, प्रेजेंट है। केवल आपको याद रखना है, ज़्यादा डेप्थ में आपको नहीं जाना है। इसमें देखते हैं, ये पहला पॉइंट आपको याद रखना है। दूसरा पॉइंट, इसमें समसूत्री, जिसमें जो दूसरा पॉइंट है ये आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको छोड़ते चलते हैं, ठीक है। इसमें देखिए ये इम्पोर्टेंट है। तीसरा, इसमें श्वसन तंत्र प्लाज्मा झिल्ली, इसको याद रखना है, पूछा जाता है कि प्रोकैरियोटिक में प्लाज्मा झिल्ली में होता है, मतलब हम जो सांस लेने की क्रिया है प्रोकैरियोटिक में वो किससे होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। इसमें श्वसन तंत्र जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होता है। और यूकैरियोटिक में नेक्स्ट में देखते हैं, यूकैरियोटिक जो है इसमें श्वसन तंत्र जो है वह माइटोकॉन्ड्रिया से होता है, माइटोकॉन्ड्रिया से होता है। याद रखना ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है, इम्पोर्टेंट है। उसके बाद इसमें नेक्स्ट है इम्पोर्टेंट देखे जाए, ये इम्पोर्टेंट है। प्रोकैरियोटिक में राइबोसोम 70 इस प्रकार का होता है। कितना इस प्रकार का? 70 इस प्रकार का। जबकि यूकैरियोटिक में इसमें राइबोसोम जो है वह 80 इस प्रकार का होता है, 80 इस प्रकार का।
एक ही पेज में प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक नहीं आ रहा था, इसलिए अलग अलग पेज में मैंने बांट करके अपने बता रहा हूँ आप लोगों को। आपको एक पेज में करना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं इसमें गुणसूत्र। इसमें जो है लास्ट लाइन देखिए, ये वाला लाइन, इनमें केवल एक गुणसूत्र पाया जाता है, क्रोमोसोम की संख्या एक होती है प्रोकैरियोटिक में, है ना। और इसमें देखते हैं यूकैरियोटिक में, इसमें गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है, एक से अधिक होती है, इसलिए ये क्या है, यूकैरियोटिक है। दोनों में बेसिक डिफरेंस जो बताया हूँ 2-3 पॉइंट, उसको आप ध्यान दीजिएगा। अब चलते हैं हम इसके स्ट्रक्चर पे। ये जो है यूकैरियोटिक कोशिका के स्ट्रक्चर है। अब इसमें हम लोग डिटेल करते चलेंगे कि इसमें क्या क्या पार्ट्स पाया जाता है जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है, उसको हम ध्यान देंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसमें देखेंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली, ठीक है। क्या देखेंगे इसमें, ये स्ट्रक्चर रहा आपका। इसमें सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट आपके काम का चीज़ है वो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। कहाँ है प्लाज्मा मेम्ब्रेन? इधर देखिए, ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन मतलब ये आपका जो कोशिका है उसके सतह है, बाहरी सतह, इसको कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का काम क्या है भाई, जानते हैं? तो यह प्लाज्मा मेम्ब्रेन कोशिका के बाह्य आवरण का निर्माण करता है। ये जैसे हमारे शरीर का बाह्य आवरण क्या है, त्वचा है, उसमें रोम है शरीर में, सबके शरीर में है ना, नाखून है, ये सब हमारे शरीर का है। वैसे कोशिका हमारे शरीर के अंदर जो कोशिका है उसके बाह्य आवरण है, ये किसको क्या बोलेंगे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पूछा जाता है, इम्पोर्टेंट है। दूसरा पॉइंट इसमें देखते हैं, ये जो दीवार बना है यह प्रोटीन व लिपिड के बना है, प्रोटीन से बना है। किससे बना है? प्रोटीन से बना है। उसके बाद जो ये ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे ही रहते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का एक टॉप इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ कि यह अर्धपारगम्य होता है। ये क्या होता है? अर्धपारगम्य, मतलब इधर से कोई चीज़ आ तो गया अपने मन से, ऐसे आ गया, ठीक है, इधर से आया अर्धपारगम्य, लेकिन जा नहीं सकता कि कोशिका क्या है, जो आने लायक चीज़ है उसको ये आने देता है और जो आने लायक चीज़ नहीं उसको नहीं आने देता, इसलिए ये क्या है, ये अर्धपारगम्य है, ठीक है। ये चित्र है, इसको आगे मैं लिखा हूँ और इसको मैं आपको एक एक करके बताते चलता हूँ, ठीक है। तो कोशिका की संरचना में मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले कोशिका झिल्ली बताया। क्या बताया? कोशिका झिल्ली। इसमें बताया कोशिका के बाह्य आवरण का निर्माण करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, चित्र में बताया। दूसरा चीज़ बताया कि ये प्रोटीन लिपिड के स्तरों का बना होता है।
इम्पॉर्टेंट ये है कि ये किससे बना है, अर्धपारगम्य होता है, सेमी परमिएबल, इसको याद रखना है, ये इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद ये आपके काम का लायक नहीं है, इसको याद रखना कि कोशिका झिल्ली जो है वह अर्धपारगम्य होता है, ठीक। उसके बाद चित्र में और मैं आपको दिखाता हूँ, ये चित्र है, इसमें हमने देख लिया, क्या देख लिया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक देख लिया। अब देखते हैं हम लोग केंद्रक, ये है आपका केंद्रक, न्यूक्लियस जिसको बोलते हैं केंद्रक। ये देखिए केंद्रक है ना, बीच में दिखाई दे रहा है, केंद्र में दिखाई देख रहा है, इसलिए ये केंद्रक है, ठीक है। तो केंद्रक, केंद्रक के कार्य क्या हैं, चलो देखते हैं। केंद्रक, अब देखते हैं इसके कार्य। केंद्रक, इसमें सबसे पहले याद रखना कि कोशिका की, जैसे कोशिका की खोज आप याद रखना, केंद्रक की खोज को भी आप याद रख सकते हो, ये इम्पोर्टेंट है, ये पूछा जा चुका है कि इसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, ठीक है। केंद्रक की खोज किसने की थी, रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। ये इम्पोर्टेंट है। उसके बाद हम इसमें एक चीज़ जो सबसे मोस्ट IMP है, इसको बार बार पूछा जाता है, इसे कोशिका का क्या कहते हैं, मस्तिष्क कहते हैं। ये VIMP है। किसे, केंद्रक को कोशिका की क्या कहते हैं, मस्तिष्क कहते हैं, इसको याद रखना है, ठीक है। इसमें से यही इंपॉर्टेंट है, बाकी आप ध्यान मत दीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं चित्र में। इसमें अगला हम देखते हैं आपका कोशिका द्रव्य। कोशिका द्रव्य कहाँ है जी, देखते हैं। कोशिका द्रव्य को इंग्लिश में इधर देखो साइटोप्लाज्म लिखा है, कोशिका द्रव्य, ये साइटोप्लाज्म, ठीक। साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म मतलब क्या है, ये कोशिका के अंदर जो द्रव्य भरा है, चिपचिपा पदार्थ पूरा इसमें ऐसे भरा है, ठीक है, पूरा भरा है जो दिखाई दे रहा है जल के समान, यही क्या है, साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म मतलब कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य। चलो दिखाता हूँ कोशिका द्रव्य। अब आपको यहाँ से मैं आपको लिख के बताऊंगा कोशिका द्रव्य। पॉइंट नोट करते चलिएगा, इसमें से इम्पोर्टेंट जो है इसको मैं लिखवा रहा हूँ। कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म। कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति एवं केंद्र के मध्य स्थित। जैसे ये कोशिका बताया मैं, कोशिका की ये भित्ति हो गया है ना, ये आपका कोशिका भित्ति, और ये आपका बीच में बताया मैं केंद्रक, ठीक है, क्या है ये केंद्रक। दोनों के मध्य ये जो भरा है तरल पदार्थ, यही क्या है, कोशिका द्रव्य है। यह गाढ़ा चिपचिपा होता है और क्या बोलते हैं, ये कोशिका को इधर से इधर आने में, एक जगह से दूसरे स्थान जाने में मदद करता है। इम्पॉर्टेंट ये नहीं है, आपको याद रखना है। इम्पॉर्टेंट इसलिए कि कोशिका द्रव्य कहाँ है, तो दोनों के बीच में है, बस इतना आपको याद रखना है। चलिए अगला देखते हैं, राइबोसोम। राइबोसोम, ठीक है, कोशिका के अंदर भाग है ये, क्या है, राइबोसोम। राइबोसोम याद रखना, मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ आपको, चित्र भी दिखाता हूँ। इसमें मोस्ट IMP एक चीज़ है, राइबोसोम को हम क्या कहते हैं, किस नाम से जानते हैं, इसे कहते हैं कोशिका का इंजन। जैसे एक गाड़ी में इंजन लगा होता है जिसके बिना इंजन के गाड़ी नहीं चल सकती, वैसे हमारे शरीर में जो कोशिका है उसका इंजन कौन है, राइबोसोम। राइबोसोम को क्या बोलते हैं, कोशिका का इंजन या प्रोटीन फैक्ट्री। क्या कहते हैं, कोशिका का इंजन या प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहते हैं, राइबोसोम को। याद रखिएगा। इसकी स्थिति आपको बता रहा हूँ मैं चित्र में, ताकि आपके दिमाग में रहे कि कहाँ पे राइबोसोम है, ठीक है। इधर देखिए, ये देखिए दिखाई दिया आपको, ये जिसकी बात अभी मैं कर रहा था कि राइबोसोम कोशिका के अंदर है, ये क्या है, इंजन है और प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं इसे ही, बस इतना याद रखिएगा। उसके बाद एक और चीज़ है, अब देखते हैं इसमें चित्र में गाल्गी बॉडी या गाल्जी काय, यहाँ पर कहाँ है, सर्च करिए गाल्जी बॉडी, इसे कहते हैं हिंदी में गाल्जी काय। क्या कहते हैं इसको, देखिए गाल्जी बॉडी मैं आपको बता रहा हूँ, इसका स्ट्रक्चर ये है, आपको आगे बता रहा हूँ।
ये ऐसा स्ट्रक्चर जो कोशिका के अंदर पाया जा रहा है, ठीक है। ये अपना कोशिका, कोशिका के अंदर ऐसे छोटा सा एक स्ट्रक्चर, इसे ही हम कहेंगे गॉल्जी काय, ठीक है। इसी गॉल्जी काय को traffic police of the cell कहते हैं। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, क्या कहते हैं? Traffic police of the cell. मतलब सेल का क्या है ये, कोशिका का क्या है? ट्रैफिक पुलिस है। ट्रैफिक पुलिस का काम क्या होता है मित्रों? देखो, जिस तरह से ट्रैफिक पुलिस रोड व्यवस्था को या फिर ट्रैफिक व्यवस्था को बनाता है, वैसे ही हमारी कोशिका की जो आने जाने की क्या चीज़ अंदर आना है, क्या हमारे लिए हानिकारक है, क्या लाभदायक है, उसको ये मेंटेनेंस का काम करता है। कौन? गाल्जी का है, गाल्जी बॉडी, ठीक है, नोट कीजिएगा। उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट चित्र में देखते हैं, पहले क्या है चित्र में देखते हैं। देखिए लाइसोसोम, कोशिका के अंदर एक महत्वपूर्ण भाग है लाइसोसोम, ये जो गोल संरचना दिखाई देता है। अब इसको डील करते हैं, चलिए। लाइसोसोम, लाइसोसोम इसके कार्य क्या है, इसमें कुछ याद नहीं रखना है आपको। इसे कहते हैं आत्महत्या का थैली। क्या कहते हैं? आत्महत्या की थैली। किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। इसे ऐसे भी क्वेश्चन में पूछा जाता है सुसाइड बैग, इसको याद रखना सुसाइड बैग, ठीक है, SUICIDE suicide bag, दोनों नाम से पूछा गया है पेपर में। आत्महत्या की थैली या सुसाइड बैग किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। आपको याद रखना है। क्यों कहते हैं? ये जीवाणु और विषाणु जो बैक्टीरिया वायरस है इसकी, उससे कोशिका को रक्षा करता है, इसलिए रक्षा करता है। साथ ही साथ ये ना बहुत काम करता है। आपको याद रखना है कि इसे क्यों कहते हैं, यही पूछा गया है, क्यों कहा गया है नहीं पूछा गया, आप किसे कहा गया है आत्महत्या की थैली, ये पूछा गया, इसलिए आपको याद रखना है आत्महत्या की थैली, सुसाइड बैग, लाइसोसोम, ठीक है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट हम देखते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। ये है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए स्ट्रक्चर कैसे दिखाई देता है, मैं आपको बताता हूँ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। चलिए, ये आपका कोशिका, इसके अंदर में एक और स्ट्रक्चर, इस तरह से स्ट्रक्चर जो पाया गया है इसे ही हम क्या कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया है। इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, एक VIMP इसमें से है कि माइटोकॉन्ड्रिया को ही कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। कोशिका का POWER power HOUSE, कोशिका का पावर हाउस, कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये अब ठीक है। अब इसमें से ये सब चीज प्लांट में भी कोशिका है और जंतु में भी, पौधे में भी और जंतु में भी। तो अब इसमें से ये जितना भी बताया ये एनिमल से रिलेटेड था, ठीक है, ये जितना स्ट्रक्चर एनिमल से। अब इसी में जो प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक में अंतर बताया था उसमें हम देखते हैं कि ये जो अपना यूकैरियोटिक भाग है, यूकैरियोटिक वाला भाग है ना, इसमें हम लोग दो चीज़ इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग देखेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे कि सेल वॉल पाया जाता है इसमें। इसमें क्या होता है, अंतर यही है कि इसमें जो है हम लोग देखे थे कि सेल वॉल नहीं पाया जाता है ना। इसमें इसके बदले में क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़े थे हम लोग, यहाँ पढ़ेंगे सेल वॉल। सेल वॉल मतलब कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति यदि इसमें पाया जाता है। और यही जो है वह कोशिका भित्ति जो है पादप कोशिका का बाह्य आवरण, जो पौधा होता है उसको छुओगे, पेड़ को छुओगे तो क्या कड़ा रहता है, ठोस रहता है, वही क्या है, सेल वॉल है। याद आपको रखना है कि कोशिका भित्ति अब पता चल गया आपको कि पौधों में पाया जाता है, हमारे शरीर में नहीं पाया जाता। हमारे शरीर में क्या पाया जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा झिल्ली पाया जाता है, ठीक है। और एक और लास्ट चीज इसमें है प्लास्टिड, जिसको यहाँ प्लाज्मिड लिखा है, ठीक है, ये है ना प्लास्टिड, ये है आपका लवक कहेंगे, लवक, लवक, ठीक है। इसकी कहें पौधे का यही जो है मतलब ना पौधों का केवल पादप में कोशिका में पाए जाएंगे। हमारे इसमें अभी पढ़े हैं हम, इसमें कहीं भी कवक लवक नहीं पढ़े हैं, ठीक है, लवक हम यहाँ नहीं पढ़े हैं। लवक कहाँ पढ़ रहे हैं? प्लांट में। तो ये केवल याद रखना कि कोशिका भित्ति और लवक किस में पाया जाएगा? प्लांट में, ठीक है। और ये इस तरह से आप दोनों में अंतर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो मैं वन लाइनर टाइप से आपको नोट कराया हूँ उसको आप याद रखिएगा। ये स्ट्रक्चर बहुत काम की है, लेकिन जो बताएं उसको याद रखना। और संडे को मैं इससे रिलेटेड आपको MCQ कराऊंगा या फिर क्वेश्चन देंगे, ठीक है। Thank you.